odi world cup 2023 में pakistan cricket team के जो हाल है वो इस समय बहुत ही ज़्यादा बेहाल चल रहे हैं। Pakistan team का प्रदर्शन बहुत ख़राब चल रहा है इस world cup में और इसी कारण उनके कप्तान बाबर आजम तो समेत पूरी टीम को बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी झेलना पड़ रहा है फैंस द्वारा और दिग्गजों द्वारा। और आपको बताएं तो Pakistan team के खराब प्रदर्शन का जो जिम्मेदार है वो भारत को ठहरा दिया गया है पाकिस्तान के कोच ग्रांट ब्रैडमैन ने। ग्रांट ब्रैडमैन ने भारत की अनजान परिस्थितियों के ऊपर ठीकरा फोड़ दिया है अपने खिलाड़ियों के खराब प्रदर्शन का। उनका ये मानना है कि उनके खिलाड़ी भारत की कंडीशन से वाकिफ़ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है भारत में उनके प्लेयर्स खेलने आते नहीं हैं, इसलिए कंडीशन से जानते नहीं हैं, उनको पहचानते नहीं हैं और इसी कारण उनके प्लेयर्स का खराब प्रदर्शन जो है वो देखने को मिल रहा है। और यही कारण है कि उनके जो प्लेयर्स हैं वो मुकाबला हार रहे हैं। अपने प्लेयर्स को बोलने की जगह कि अपना प्रदर्शन ठीक करें, यहाँ पे भारत के ऊपर वो ठीकरा फोड़ रहे हैं अपने खिलाड़ियों के खराब प्रदर्शन का। अगर आपको बताएं कि एग्जैक्टली ग्रांट ब्रैडमैन ने अपने बयान में क्या कहा तो हम ऐसी स्थिति में हैं जहां हम नहीं रहना चाहते हैं। टूर्नामेंट के इस चरण में हम अपनी किस्मत को नियंत्रण करने के लिए प्रतिबंध है, लेकिन हम ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। इससे टीम को निराशा हुई है। हमारे लिए ये टूर्नामेंट विदेशी परिस्थितियों में है। हमारा कोई भी खिलाड़ी पहले यहाँ नहीं खेला है। हमारे लिए प्रत्येक स्थल नया है। हमने प्रतिद्वंदी टीमों और मैच स्थल को लेकर सावधानीपूर्वक अपनी तैयारी की है। हम प्रत्येक मुकाबले के लिए बहुत अच्छी तरह से तैयार हैं। हमारे लिए यह वास्तविकता यह है कि प्रत्येक स्थल हमारे लिए नया है और हम खिलाड़ियों को समझ, गुणवत्ता, कौशल और समर्थन के मामले में बिल्कुल भी वंचित महसूस नहीं करते हैं। इस तरह की प्रतियोगिता की आदर्श तैयारी चार साल पहले शुरू हो जाती है। हमने यह तैयारी छः महीने पहले शुरू की और ख़ासकर वनडे में अपने खेलने के तरीके में बदलाव किया। पिछले छः महीने में हमने इसका सकारात्मक परिणाम मिला। यहाँ पे इनके कोच ने जिम्मेदार ठहरा दिया है भारत को कि इनकी यहाँ पे भारत की कंडीशन से जो है वाकिफ़ नहीं है उनके प्लेयर्स। उनके लिए जो हर स्थल है वो जो है उनके लिए नया है। हर जगह जहाँ पे भी जिस भी स्टेडियम में मैच खेलने चाहते हैं वो सारी जगहें नई हैं, कभी भी यहाँ पे उन्होंने खेला नहीं है तो कंडीशंस को जानते नहीं हैं। यहाँ पे अपने प्लेयर्स को बोलने की जगह कि कंडीशंस को अडाप्ट करें और अच्छा प्रदर्शन दिखाए, उसकी जगह भारत को जिम्मेदार यहाँ पे ठहराया जा रहा है। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे फटफट से कमेंट जरूर बताइए। आप देखिए toofan sports, इसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।